नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आप सबका Special Living Vlogs में। मैं आपका दोस्त पूजा, स्वागत करती हूँ आप सभी के मेरे चैनल पर। तो दोस्तों कैसे आप सब, उम्मीद करती हूँ सभी अच्छे होंगे और मैं यहाँ पे ठीक हूँ। अभी सुबह के नौ बज रही है।
तो सुबह के नौ बजे आप सबको पता है बच्चे सभी के उठ जाती है लगभग। तो यहाँ पे देखिए ऊपर वाले जो फ्लैट है उसमें बज रही है डीजे, जिसकी वजह से दोनों बच्चे बालकनी में बहुत ही ज़्यादा मस्ती कर रहे हैं। ऊपर डीजे बज रहा है और ये लोग बालकनी में मज़े ले रहा है। तो सोचिए बच्चों की लाइफ में मतलब खुश रहने के लिए कोई वजह नहीं होनी चाहिए और यही वजह बड़ों को भी होनी चाहिए, तभी मतलब इंसान खुश रह सकते हैं। तो देख सकते हैं दोनों जने कितने मस्ती से खेल रहे हैं और जब बच्चे खेलते हैं हंसते हैं ना, मुझे बहुत ही अच्छा लगता है और इनकी खुशी से बढ़कर मेरे लिए कुछ और नहीं है, ना अब है ना आगे।
यही
मेरी लाइफ है, इन्हीं को देख के मैं जी लूँगी, मुझे और किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं है फ़िलहाल तो।
तो
चलिए दोस्तों एक बार चलते हैं किचन में, इनको यही खेलने देते हैं।
तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं मैंने सारे बर्तनों को क्लीन कर लिया है और हमारा नाश्ता पानी बिल्कुल बच्चों की खा पी के तैयार है और फिलहाल है ना मेरे लिए मतलब नाश्ता पानी करना है। और देखिए गर्मियों में कितना ज़्यादा मक्खी है, थोड़ा सा गीला उला रहता है तो। और ये छोटू के थाली है, ये मतलब थाली में नाश्ते को डाल के पूरा मसल मसल के रख दिया है। तो अलग से थाली नहीं लूँगी, मैंने इस थाली को उल्टा करके रख दिया था और उसने अभी भी रखा है, तो इसी में ले लूँगी। और ये मतलब कल रात को बनाई थी खाना और अभी सुबह के नौ बज रही है, तो यही मैं नाश्ता कर लूँगी, अलग से कुछ नहीं लूँगी। और ये कुकर में चावल था वो ख़राब हो गया होगा क्योंकि वो कल रात का तो रात का था, तो गर्मी के दिनों में कोई भी चीज़ बाहर रहता ना वो नहीं रहती। तो जैसे ही मैं मतलब केचप लेने गई ना तो मैं एकदम से नज़र पड़ी फ्रिज के ऊपर, मुझे ऐसा लगा जैसे फ्रिज बंद है, तो फाइनली फ्रिज बंद था। तो फिर मैं जल्दी से गई कहाँ पे, बिस्तर में। देखिए बच्चों ने बिस्तर का क्या हालत बना रखा है। तो यहाँ पे मैंने ले लिए पेचकस और पेचकस मैं यहीं पे रखती हूँ। और चलिए थोड़ा सा बहुत कर लेते हैं फ्रिज की कारीगरी, क्योंकि इस फ्रिज को जब से लिया तब से मैं दुखी हो गई। और पाटा ले लिए बैठने के लिए, क्योंकि मेरे से ना बिना बैठे काम नहीं होता। तो देखिए इस फ्रिज को जब से लिया है ना तब से मैं इसको रोज़ ही सुबह शाम, कभी-कभी ऐसा भी दिन जाता है चार पांच बार खोलती हूँ। चूहा है ना इसके अंदर नीचे से थोड़ा सा हॉल दिया हुआ है उधर से मोटर की हवा निकलने के लिए, उसमें से जितने भी कचरा होता है बाहर की अगल बगल की या फिर अड़ोस पड़ोस के, सारा कचरा को लाके इस फ्रिज में ठूस देता है, जो इसे रोज़ाना खुलना पड़ता है। और मैं कई लोगों से इनके लिए मतलब इस फ्रिज के लिए इलाज पूछा कि हाँ जी कोई दवाई वगैरह या फिर कुछ इसको बंद करे, क्या करे नहीं करे। तो कोई भी मतलब किसी भी चीज़ के लिए सजेशन नहीं सजेशन नहीं करता कि भाई आप ये करो तभी सही होगा। तो देखिए आप भी देखिए पॉलीथीन पूरी तरह से भर रखा है, अभी मैं आपको निकाल के दिखाती हूँ। आप वैसे तो देख पा रहे होंगे, देखिए कितना सारा मतलब थैली भर रखा है। देखिए ये थैली फ्रिज में डाल दिया था, तो इससे है ना यहाँ पे जो पंखा की तरह है ना, जो पंखा चलता है वो बंद हो जाती है, तो इसकी वजह से फ्रिज बंद हो जाती है। तो फाइनली मैंने उसे निकाल लिया थैली को और अब वापस से मैं इसे पैक कर दूंगी। तो दोस्तों इसके लिए है ना मुझे कैमरा को रख के उसके बाद ही बंद करना पड़ेगा, क्योंकि मैं एक हाथ से फ़ोन पकड़ रखी हूँ। तो चलिए इसे बंद कर देती हूँ और उसके बाद फिर मैं आपको दोबारा दिखा दूँगी। तो देख सकते हैं फाइनली मैंने इसे बंद बंद कर दिया है। और अब है ना जो मैंने खाना निकाला था, उसे खा नहीं पाई थी क्योंकि पहले फ्रिज बंद हो रखा था, केचप निकलने गए थे तो नज़र पड़ा। तो फाइनली बंद करने के बाद में अब इससे फ्रिज को कर रही हूँ चालू, और चालू करने के बाद में फिर मैं खाना खाऊंगी क्योंकि क्या पता कब से फ्रिज बंद पड़ा है, अंदर के सारा सामान जो है डीप फ्रिज का सब कुछ सॉफ्ट हो गई है। तो देखिए अभी फ्रिज चालू हो गई है, तो अब आराम से सारे सामान ठंड रहेगी। तो चलिए आप खा लेते हैं खाना। तो यहाँ पे केचप भी मैंने कल रात को निकाला था, आप सोच रहे होंगे ऊपर बैठ के खा रही है, एक्चुअली ऊपर इसलिए बैठी, बच्चे देखिए बीच में रेस्ट लगा रहा है और जगह है नहीं, अगर मैं अंदर जाऊँगी तो ये लोग अंदर भी जाएंगे, तो इसलिए मैं ऊपर बैठी हूँ। लेकिन एक हाथ में मेरा फ़ोन है और देखिए ये लोग भगम भग करे जा रहे हैं, तो नीचे बैठने का खतरा मैं नहीं उठा सकती क्योंकि अगर एक बार दौड़ के थाली में चढ़ गए तो फिर सारे सामान ढुल जाएगा, इसी वजह से मैं जो है ऊपर बैठ के खा रही हूँ। तो चलिए जी खाना को कंप्लीट करती हूँ, फिर मिलती हूँ आप लोगों से।
दोस्तों हर पल मतलब इंतज़ार करती हूँ और मेरी तो इंतज़ार की घड़ियाँ इस टाइम इतना ज़्यादा लंबी है, शायद कभी ख़त्म नहीं होगी और कभी ख़त्म होगी भी कि नहीं मुझे ये भी नहीं पता। बस एक उम्मीद ही है कि शायद कभी ख़त्म हो जाए। मेरी सासू कहा करती थी, भले वो कैसे भी थी, मेरे साथ उनका मतलब थोड़ा अच्छा संबंध था बाकी तीन बहुओं से, तो ऐसा लगता है कि उनके बातों में कुछ तो दम है। अगर बड़े बुजुर्ग कुछ कहते हैं ना तो उनकी बातों में कुछ ना कुछ ज़रूर सच्चाई होती है। इस बातों को मैंने आजमा कर देखा है, चाहे वो मजाक में कहे चाहे वो सीरियस बोले, लेकिन कभी ना कभी उस बातों का मतलब ज़रूर निकलते हैं, चाहे वो उल्टा हो जाए लेकिन मतलब निकलेगा ज़रूर। तो मुझे उनकी बातों पर यकीन है। वो हमेशा कहा करती थी कि समय से ज़्यादा और वक्त से पहले कुछ ही नहीं मिलता। जब तक किसी भी चीज़ का समय नहीं आता है ना, आपको कभी नहीं मिलेगा, चाहे आप कितना ही मेहनत कर लो। और उनकी कई ऐसे बातें हैं, मैं उन्हें याद करती हूँ बहुत ज़्यादा, बहुत ज़्यादा मिस करती हूँ, क्योंकि उनका जो बर्ताव था, चाहे वो कैसे भी थी, मैं उन्हें बहुत ज़्यादा मानती थी अपनी माँ की तरह। और उनका नेचर मेरे मम्मी को बहुत अच्छा लगा, मेरी फैमिली को बहुत अच्छा लगा। मेरे मम्मी के साथ उनका बहुत अच्छी मतलब रिश्ता रही। तो इस वजह से ना मैं उन्हें बहुत ज़्यादा मिस करती हूँ। तो उन्होंने कभी मुझसे कोई डिमांड नहीं किया, एक बहू की तरह नहीं डिमांड किया। मैं कभी उनका पिक्चर आपके साथ शेयर करूँगी। बहुत अच्छी थी, एक बेटी की तरह, एक फ्रैंकली थी। हाँ, जैसा एक सासू होना चाहिए, जिनमें एक माँ थी। बीच में कुछ हो गया था, वो भी इसके पापा की वजह से हुआ था। इनके पापा शुरू से ऐसे थे, बस मेरी नज़रिया अलग था। मुझे लगता था कि वो प्यार करते हैं, लेकिन मैं गलत थी। कहते हैं ना, चीज़ों को धीरे धीरे पता लगता है, तो वही बात है। आज सत्रह अठारह साल हो गए तो अब समझ में आ रही है कि हकीकत क्या है, जब मैंने पर्दा उठाई तो।
बहुत अफसोस की बात है, मुझे उनका पापा का प्यार नहीं मिला और मेरे बच्चे अनाथ हो गए। जिस उम्र में बच्चों की ये उम्मीद होती है पापा के साथ खेलना है, पापा आएंगे, इंतज़ार होती है, उन्होंने ऐसे टाइम पे उनका साथ छोड़ दिया। ऐसा नहीं करना चाहिए था। और ये जो दूसरे के साथ रिलेशनशिप होता है ना, बर्बादी होती है। आज वो मतलब कितने दिन रहेंगे उनके खून में जो ये जो गर्मी चल रही है, कितने दिन रहेगा? पाँच साल, दस साल। वो मेरे से तेरह साल बड़े हैं वो, यानी मैं अभी इकतीस साल की हूँ, तो आप अंदाज़ा लगा लीजिए वो कितने का होगा। चालीस, तीन, चौदह, यानी पैंतालीस साल के लगभग मान लीजिए। तो पैंतालीस साल का बंदा वो है, कितने साल तक करेंगे? साठ साल तक, पैंता मतलब पचास तक, उसके बाद क्या करेंगे? आज मैं जो महसूस कर रही हूँ, क्या वो कभी नहीं करेंगे? मेरे मासूम बच्चों को इस तरह छोड़ के गए हैं जहाँ एक फ़ोन नहीं, एक बात नहीं। मेरा बच्चा चौबीस घंटा अंदर रहता है, घुटती रहते हैं, दम घुटती है। मैं तो भगवान से ये दुआ करती हूँ, भगवान अगर किसी को कुछ देना हो ना, ऐसे इंसान को बच्चे ही मत दो ना कि जो लोग बच्चों का कदर नहीं करें। उन्हें जब धरती पर भेजो तो उनका वो नस कट के भेजो जहाँ से उनका बच्चों को जन्म देते हैं, क्योंकि ना तो पत्नी का कुछ बिगड़ता है ना पति का कुछ बिगड़ता है। बीच में जो बच्चे पैदा होते हैं ना, उनका फ्यूचर ख़राब हो जाता है, दुनिया उनको ताना देता है, गलत नज़रों से देखता है, और लड़कियों का तो बहुत हालत ख़राब होती है। उस चीज़ को मैं महसूस कर चुकी हूँ, मेरे साथ हुआ है, बहुत कुछ हुआ है। भगवान ऐसे लोगों को बच्चा दे ही नहीं। अब वो जो अनीता है वो उसके साथ भी खुश नहीं है। इसके पापा ये सोचता है कि वो दोनों नावों को चलाए, वो तो मैं होने नहीं दूंगी। अगर वो ये सोच रहा है कि मैं अनीता साथ रहूँगा और बीच बीच में मेरे पास आएंगे और थोड़ा बहुत, मतलब मैं तो वैसे इमोशनल तो हूँ ही, बच्चे उनकी तरफ देखेंगे परेशान होंगे, वो मेरे सामने आते तो मैं रोती हूँ, बिलखती हूँ, तड़पती हूँ, बहुत घिनौने वाली फीलिंग आती है, बहुत तकलीफ होती है। क्या कर सकती हूँ, कुछ नहीं कर सकती। लेकिन वो जो सोच रहा है ना और जो चाह रहा है वो मैं होने नहीं दूंगी। यह जो मेरे गले में फंदा डला हुआ है ना, इस फंदे को मैं अब काट कर फेंकूंगी।
भले मेरे दिल में उनके लिए फीलिंग रहे, क्योंकि वो मेरे बच्चों के बाप है और एक बच्चा नहीं, मेरा तीन बच्चा हुआ, जिसमें लड़की ख़त्म हो गई, ये दो बच्चे हैं। इस वजह से भले दिल में कोई सॉफ्ट जगह हो जाए, बाकी मैं उससे प्यार नहीं कर पाऊँगी कभी लाइफ में। एक औरत अगर एक रात के लिए चाहे वो कुछ करे नहीं, किसी के साथ रहे ना तो वो पूरा ब्रह्मांड ऐसा लगता है कि वो मतलब ख़राब हो गए हो। तो एक आदमी पहले कई बार जा चुका है और इस बार दीपावली से गया हुआ है। तो देखिए कितने दिन हो गए छः सात महीने से ज़्यादा ही हो गया अगर वो आए तो क्या वो रहेगा? वो भी नहीं रहेंगे। रहने के लिए तो वो गए नहीं ना। और क्या मैं उस इंसान को एक्सेप्ट कर पाऊँगी जो मेरे साथ इतना बुरा किया, मेरे बच्चों के साथ इतना बुरा किया, कभी एक्सेप्ट नहीं करूँगी। तो किशोर शर्मा, इस बात को तो दिल से निकाल दो कि मेरे दिल में तुम्हारे लिए इस जन्म में और कोई सॉफ्ट कॉर्नर होगा। कभी नहीं। अब मैं भी है ना मूव ऑन कर चुकी हूँ। और इस जन्म में दोबारा तुमसे प्यार नहीं कर पाऊँगी। अब तुमसे जो मेरा दिल टूटा है ना और जो तुमने फंदा डाला है, जाने से पहले तो तुमने वैसे आधा कार्यक्रम ख़त्म ही कर चुके हो, क्योंकि अपने हाथों से सिंदूर मिटा दिया तुमने तो वो विधवा तो तुमने मुझे बनाए दिया है। जीते जी अपने हाथों से सारा रस्म कर चुके हो, ठीक है। मेरे दिल में कटकती है, एक पल में, एक सेकंड में हज़ार बार मरती हूँ, हज़ार बार मौत आती है मुझे, लेकिन मैं मरूँगी नहीं। मेरे पीछे बच्चे हैं, कुछ जिम्मेदारियाँ हैं, मुझे चलना होगा, जीना होगा, दम नहीं तोड़ूँगी मैं, जीनूँगी, आपसे बढ़िया जी कर दिखाऊँगी। लोग कहते हैं कि अगर कुछ चला जाता है ना तो बदले में कुछ बेहतर ही मिलता है। देखते हैं लोगों की कहाँ ना कहाँ तक सही है, लेकिन ये बात सच है, कोई भी कुछ भी बात कहता है ना तो वो झूठा नहीं होता, वो सच में ही होता है। बस थोड़ा समय समय की फ़र्क है, थोड़ा दिन इंतज़ार। अभी मेरा समय बहुत बुरा चल रहा है, इस वजह से कभी ना कभी सही आएगा। अभी बच्चा छोटा है, मैं उनको आठ घंटे के लिए छोड़ के नहीं जा सकती। भगवान ने हाथ पैर सही सलामत रखे, बस यही, और कुछ भी नहीं भगवान से कोई शिकायत नहीं है मुझे। लेकिन किशोर शर्मा, आप वापस मेरी ज़िंदगी में कभी नहीं आ पाओगे। आपने शादी कर ली है ना, तो शादी मुबारक हो, आप उधर रहिए और उधर ही अपना सब कुछ कीजिए, इधर आने का मत सोचिए, नहीं तो ना आप कहीं का नहीं रहोगे, उधर से भी जाओगे, इधर से तो गए हो, हो। और उसके बाद में क्या होगा उसका नतीजा भी सोच लो। तो भलाई इसी में है, आप उधर ही शिफ्ट हो जाइए और उधर ही सब कुछ कीजिए। तो, तो दोस्तों आज की वीडियो को ये एंड करती हूँ, क्योंकि इससे ज़्यादा बात करने की हिम्मत मुझ में और नहीं है।